हेलो नमस्कार डियरी स्टूडेंट वेलकम टू सक्सिज केरियर आज के इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रोनिक्स मेकेनिक के सेकेंड यर के ट्रेट थियूरी के कोश्चन को करने वाले हैं और यदि आपका भी सेवीटी एक्जाम है तो यह वीडियो आपके लिए काफी इ सेकेंड यर वाले तो चलिंए यह cvt का एक्जाम पीपर है आप इसको डाउन्लोड कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम olsun से ठीक है लिंक हम डीस्क्रिप्चन बाक्स में दे देंगे अपने टेलिग्राम चैनल का या अप टेलिग्राम चलाते होंगे तो आप सर्च कर सकते हैं सक्सेज कारियर नाम से है टेलीग्राम चेनल वहां से आप लोग इसको डाउनलोड करनेंगे देखें सीबीटी का जो पहला कोश्चन था यहां पर पहला कोश्चन दिया है वाट इस दो फूल फाम आप डी एस ओ का पूरूरूप क्या है ठीक है यहीं कि डी एस ओ का आपको बताना है तो क्या होता है डी एस सो का फूल फाम डीजिटल स्टोरेज आसीलो इसकोप ठीक है करेक्ट एंसर क्या हो जाएगा डीजिटल स्टोरेज आसीलो इसकोप इसका मतलब क्या होता है तो डीजिटल स्टोरेज आसकिलो इसकोप एक इंस्टूमेंट है जो Digital Memory में हमें उस Signal पर Digital Signal Process करने की अनुमति देता है। उसी को बोलते हैं DSO तो आपको DSO को पता होना चाहिए DSO क्या है और इसका full farm याद होनी चाहिए next question देखेंगे दूसरे नमबर दिया है what is the full farm of PGA ठीक है तो आपको PGA का full farm आनी चाहिए कि PGA का full farm क्या होना चाहिए और साथ में हम देखेंगे used in SMD IC package SMD IC package में जो हम लोग इस्तमाल करते हैं PGA को उसका full farm बताना है तो सबसे पहले PGA का full farm देख लिए pin grid array होता है pin grid array और दूसरा आपको याद रखना है SMD का भी full farm याद रखना है ठीक है तो SMD का full farm याद रखेगा surface mount device ठीक है यहाँ पर दो आपकी question तयार होने PGA का full farm पूछा है directly exam में तो pin grid array ठीक है और SMD का अगर full farm पूछ लेता है तो क्या होता है surface mount device यह क्या होता है जो component केवल सता पर लगाया जाते है ना soldering भी सता के उपर की जाते हैं उन्हें SMD component कहते हैं या SMD IC package कहते हैं next question देखेंगे तीसरा नंबर दिया है what is the power rating of soldering iron used in electrical and electronic work electrical और electronic work electronic का में उप्योग किये जाने वाले टाका लगाने वाले soldering iron के सक्ती rating क्या है तो जो सक्ती rating होती है यह 15-35 watt होता है correct answer यह हो जाएगा next question देखेंगे चोथे नंबर दिया है what is the composition of solder paste used for reflow soldering process reflow soldering प्रक्रिया के लिए solder paste की संरचना क्या होती है तो solder paste जो बना होता है उसकी जो संरचना होती है वो powder solder और flux होता है correct answer C हो जाएगा next question देखेंगे दिया है which conformal coating material is used as two-part thermosetting mixture के रूप में कौन सी conformal coating सामगरी का उप्योग किया जाता है तो यह होता है epoxy resin जो की conformal coating सामगरी के रूप में उप्योग किया जाता है next question देखेंगे अब देखेंगे यहां पर एक और आ गया PCB आपको पता होना चाहिए PCB का full farm आपको आनी चाहिए ठीक है और यह क्या होता है यह आपको पता होना चाहिए चले हम question को पढ़ते हैं उसके answer भी देखेंगे और साथ में PCB का full farm भी देखेंगे what is the name of technology used to mount a component on multilayer PCBs ठीक है बहुपर PCB पर घटकों को mount करने के लिए उपियों की जाने वाले तकनीकी का क्या नाम है तो देखेंगे सबसे पहले जो PCB पर घटकों को mount करते हैं उस PCB को पहले क्या कहेंगे PCB का full farm क्या होता है तो PCB का full farm होता है printed circuit board PCB printed circuit board जो होता है इस पर घटकों को mount करने के लिए उपियों की जाने वाल तकनीका क्याने में तो उस तकनीकी को बोलते हैं प्लेटेट थ्रू होल प्लेटेट थ्रू होल करेक्ट इंसर डी हो जाएगा नेक्स कोश्चन देखेंगे सिवन नंबर दिया है वाट इज द करेंट रेटिंग आफ कैट्रीज फ्यूज यूज फार डोमेस्टिंग वाइरिंग ठीक है घरोली वाइरिंग के लिए इस्तमा एट इंसर यह हो जाएगा नेक्स कोश्चन देखेंगे डिया है विस सिरीज एंसीबी तुरी फार प्रोटेग्शन आप मोर्टर मोर्टर की चूरक्षा लिए बएक सीरीज करते हैं तो वह जी सीरीज आपने अंसर बता दिया लेकिन सिर्फ अगर आपकी कोश्चन आ जाते हैं mcb का फूल फार्म बताइए ठीक है तो mcb का फूल फार्म याद रखिएगा miniature circuit breaker ठीक है miniature circuit breaker होता है यह क्या करता है तो यह है जो काम करता है कि mcb एक circuit breaker यह काम करता है कोई भी इलेक्टिक फाल्ट हो या circuit breaker अपने आप ट्रिप होकर supply को रोक देता है ठीक है यानि कि mcb गिर जाता है तो हमारे जो शार्ट शार्ट होने से बज जाती है next question देखेंगे दिया है what is the fuse factor कि आफ़े रिव्वाइरेबल फ्यूज सेलेक्टेड़ फारे ओवर करेंट प्रोटरक्शन इन सरकीट एक सरकीट में ओवर करेंट सुरक्षा के लिए चुने गए पूना परियोज जब फ्यूज का फ्यूज फेक्टर किना क्या है तो फ्यूज फेक्टर होता है वन पॉइंट फोर करेक्टेंस और डी हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन देखेंगे नेक्स्ट कोस्टन है किस प्रकार के स्विच का उप्यूग किया जाता है तो इंडक्शन रन मोटर में जो स्विच परियोग मिलाते हैं वह है करेक्टेंस और क्या हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन देखेंगे इलेवन नंबर दिया वाट इस फुल फार्म आप पीटीजेट के बन यूजड इन सर्किट कैमरा तो देखिए पीटीजेट का फुल फार्म पूछ रहा है जो कि कहां यूज किया जाता है सिक्योर्टी कैमर जूम या पैंट टिल्ट जूम कैमरा होता है इसमें क्या होता है कि बायायें Sydney या उपर से नीचे जूम सखकते हैं इसके अतरिक जो पीटी जेट होता है इसके दौरा हम लोग 360 डिगरी पे क्या करते हैं कैमरे को घूमा सकते हैं और नीचे की वस्थू देख सकते हैं PYT ज उच्छ शक्ति अनुई प्रयोग के लिए किस प्रकार के आरेफ केबल का उप्योग किया जाता है तो यह प्रयोग मिलाया जाता है आरजी एट का अगला कोशन देखेंगे तेरह नंबर है दिआ है what is the name of signal used in digital modulation अंकिया अधी मिश्रण में इस्तमाल संकेत के नाम क्या है तो यह संकेत जो दिखाए गए है इस संकेत का नाम क्या है तो इस संकेत का नाम है PSK signal PSK signal PSK signal PSK का full form की अगर माली जे एक्जाम में आपका आ जाता तो आप क्या बताते PSK signal का full form तो याद रखेगा phase shift key phase shift key और एक होता है fsk ठीक है तो इसका अगर full form आपको याद रखना है यह भी दोनों important है तो इसका मतलब होता है frequency shift key ठीक है तो दोनों याद रखेगा full form तो इसका आपको correct answer पता चल गया ना क्या होगा यहाँ पर correct answer PSK signal होगा और FSK signal का मैंने full form आप लोगों को बता दिया जो की important है उसके बाद ASK भी important है आपको full form याद रखना चाहिए तो क्या होता है तो इसका मतलब होता है amplitude shift king क्या होता है amplitude amplitude shift king correct यहां पर full form होता है तीनों को मैंने बता दिया चौथा का आपको comment बाक्स में बताएगा क्या होता है अगला question देखेंगे चौधा number देया है what is the range of frequency for medium wave ठीक है इन एम ब्रूड कास्टिंग एम पर साड़म माधियम वेब मेगावाट के किस आविरती की सीमा क्या होती है तो इसकी आविरती की सीमा होती है पांसो तीस हर्ड से लेकर 1650 किलो हर्ड तक याद रखे है करेक्टेंस वर सी हो जाएगा next question फिफ्टीन नमबर देखेंगे दिया है what is fidelity of receiver circuit receiver circuit की निश्टा क्या है तो receiver circuit की जो निश्टा होती है वह प्रजनन की अतारता यानि accuracy of reproduction correct answer ही हो जाएगा next question देखेंगे दिया है which pin is mark as the master reset ठीक है RST function in micro controller IC 8051 micro controller IC 8051 में किस pin को master reset function रूप में चीनित किया जाता है तो इसे चीनित किया जाता है pin नमबर 9 के माधियम से correct answer A हो जाएगा next question देखेंगे 7 नमबर दिया है which circuit uses micro controller कौन सा circuit micro controller का उप्योग करता है तो micro controller का उप्योग करता है वो है embedded system correct answer दियो जाएगा अन्त अस्थापित प्रडाली next question देखेंगे 18 नमबर दिया है दिया है what is the maximum temperature of platinum RTD device 6 platinum RTD device का अधिक्तम तापमान कितना होता है तो platinum RTD device की जो अधिक्तम temperature है वो 650 degree Celsius होता है correct answer B हो जाएगा next question देखेंगे दिया है which test is conducted through the circuit diagram कौन सा परिक्षर circuit R1 के माधियम से आयोजित किया जाता है तो इस जो डाइग्राम दिया गया है किसके माधियम से होता है तो यह temperature control test ठीक है correct answer C हो जाएगा यानिकि तापमान निया तरफ परिक्षर नेक्स question देखेंगे 20 वा नंबर दिया है what is the full form of RTD used in sensor sensor के रूप में इस्तवाल होने वाले RTD का पूरा नाम क्या है तो RTD का फूल क्या होता है resistance temperature detector correct answer D हो जाएगा next question देखेंगे 21 नंबर दिया है what is the full form आप TFSC ठीक है तो TFSC का पूर्ण रूप क्या होगा तो इसका मतलब होता है thin film thin film solar cell correct answer A हो जाएगा next question देखेंगे 22 नंबर दिया है what is the name of block mark as X in the grid tight system ठीक है grid tight system में X के रूप में यह दिखाया गया जो इस block का नाम क्या है तो इस block का नाम है utility supply correct answer D हो जाएगा next question देखेंगे 23 नंबर दिया है what is the drawback of grid system in solar electric power शोर वैदुत सक्ति में off grid प्रडाली की खामी क्या है तो आफ ग्रीट प्रडाली की जो कमी है खामी है वह है lack of storage unit यानि कि भंदारर की काई का अभाव हो नहीं इसका क्या है आफ ग्रीट प्रडाली की खामी है next question देखेंगे 24 नंबर दिया है what is the advantage of cdma communication system cdma communication system का लाव क्या है cdma संचार प्रडाली का लाव क्या है तो इसका जो लाव है यह बहतर काल गुडवत्ता देता है यानि कि improve quality काल quality देता है cdma communication correct answer c हो जाएगा next question देखेंगे 25 नंबर दिया है what is the purpose of encoder in cdma system cdma प्रडाली में encoder को उदे से क्या होता है encoder का जो दे से होता है to build redundancy into the signal signal में अतिरिक के निर्मार करना correct answer c हो जाएगा next question देखेंगे 26 नंबर दिया है which cable is used to connect led tv media device led tv media device को जोड़े के लिए किस cable का उप्योग किया जाता है तो led tv और media device को जोड़ने के लिए जिस cable का उप्योग किया जाता है वो है hdmi cable correct answer c हो जाएगा ठीक है यहाँ पर देखें led से किसको जोड़ा जा रहा है तो led से media device को जोड़ा जा रहा है और इसी cable को बोलते है hdmi cable next question देखेंगे यहाँ पर figure में दिया हुआ है कि what is the name of connector part mark as x यह x जो चीनित किया गया है इसके अंदर जो pin होते है उसको क्या केते हैं तो यह जो pin होते हैं यह इसमें 50 pin VGA mail connector होता है यह इसमें 50 pin नोट से हैं correct tensor D हो जाएगा next question देखेंगे 28 number दिया है what is the name of part mark x in the multimode optical fiber cable multimode optical fiber cable में x के रूप में चीनित यह जो x के रूप में चीनित पार्ट है उसका नाम क्या है तो इसका नाम है core correct tensor क्या हो जाएगा A हो जाएगा next question देखेंगे 29 number दिया है how many inputs line are available in BCD to 7 segment decoder IC BCD से 7 segment decoder IC में कितनी input line उपलब दोती है तो यह उपलब दोता है 4 correct answer B हो जाएगा next question देखेंगे what is the count range of 3 digit DPM तीन अंकिये DPM की गिंती सीमा क्या होती है तो इसकी जो गिंती सीमा होती है 0 से 999 तक होता है correct answer B हो जाएगा next question देखेंगे which type of transformer is used in DC to AC converter DC से AC converter में किस प्रकार के transformer का उपयोग किया जाता है तो यह उपयोग मिलाया जाता है step down transformer यानि की correct answer D हो जाएगा next question देखेंगे 32 number दिया है which mode of operation the transformer is connected transformer operation के किस mode में जुड़ा हुआ है तो यह जुड़ा हुआ है boost operation mode में correct answer D हो जाएगा next question देखेंगे 33 number दिया है which power device is used for switching purpose in computer SMPS कम्प्यूटर में SMPS में switching उद्धे से के लिए किस power device का उपयोग किया जाता है तो यह device उपयोग मिलाया जाता है MO saved most saved ठीक है अगला question देखेंगे 34 number दिया है what is the type of UPS ठीक है UPS के किस पर कड़का है तो यह UPS जो है यह line interactive UPS है क्या है देखी inverter है यह battery से connect है आउटपूट इदर परदान करेगा और इदर से main AC filter में जाएगा filter से किस में जाएगा voltage regulator में और यहां पर transformer की switch लगी हो है transfer switch जो की on-off करते ही inverter convert करेगा क्या output इदर देगा और battery से connect रहेगा तो correct sensor क्या हो जाएगा डी हो जाएगा अगला question देखिए दिया है what is a full farm of cvt cvt का प्रूडूप क्या है देखिए यहां पर full farm में आप लोगों सुर्ण से बताते आया हूं सभी important है इस वज़र से आप लोग maximum क्या करेंगे अपनी full farm याद करेंगे तो देखिए cvt का full farm क्या हो गया यहां पर constant voltage transform ठीक है constant voltage transformer correct sensor भी हो जाएगा next question देखिए 36 number दिया है which bulb change the color due to age and ambient temperature कौन सा बल्ब अवस्ता और परिवेश के ताम्मान के कारण रंग बदलता है तो यह बदलता है LED बल्ब के कारण correct sensor यह हो जाएगा next question देखिए 37 number दिया है which ic is mark x in LED driver circuit LED driver circuit में किस ic को चीनित किया गया है यहां पर x से तो यहां correct sensor क्या हो जाएगा तो यह चीनित किया गया है ic 555 के द्वारा correct sensor B हो जाएगा next question देखिए 38 number यहां पर दिया है what is the name of LED monitor part mark x यह जो LED part mark x किया गया है LED monitor भाग का नाम क्या है जो x की रूप में चीनित किया गया है तो इसका नाम है crystal molecule correct answer क्या हो जाएगा do जाएगा crystal molecule next question देखिए जाएगे 39 number what is the full farm up HPT देखिए मैं यहां पर लगबर आपके इतने question करा लिए इसमें आपको full farm बहुत ज्यादा देखने को मिलने तो HPT का full farm क्या है तो इसका full farm होता है high power transmitter correct answer क्या हो जाएगा c हो जाएगा high power transmitter next question देखेंगे 40 number which signal is processed from ry and by signal in color tv receiver रंगिन tv receiver में ry और by संकेतों से कौन से संकें संसोधित होते हैं तो यह संकें संसाधित किये जाते हैं chrominance signal के द्वारा correct answer B हो जाएगा आगे का question देखिए आगे का question जो है 41 से जो start होता है यहां पे वह 60 तक यानि कि 20 question आपके WCS workshop calculation and science secondary के हैं जो कि मैं already solve करा दिया हूँ यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका link मैं description box में दे दूँगा वहां से आप लोग इस WCS को देख लिजेगा इस परकार 40 आप लोग को trade theory के जो थे CBT exam में आये हुए थे previous year के question थे जो कि most important है यदि आप इन सभी को अच्छे से revise करते हैं तो बहुत से question आपके फसने के chance रहते हैं तो प्लीज आप इसको एक से दो बार जरूर देख जाईए और याद कर लिजे पीडिएफ के लिए यह जो पीडिएफ है आपको हमारे टेलिग्राम चैनल सक्सेज कैरियर पर मिल जाएगा लिंक आपको description बाक्स में दे दूँगा किसी तरह की query हो तो आप comment बाक्स में पूर्श सकते हैं या आप मुझे instagram पर मैसेज कर सकते हैं परसनल को वरी के लिए इंस्टाग्राम की ID की लिंक में description बाक्स में दे दूँगा जहां से आप लोग मुझे directly मैसेज कर सकते हैं तो आज के लिए वीडियो में इतने वीडियो अच्छा लगए तो लाइक कर दिजिएगा और चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर आज के लिए वीडियो में इतने थैंक फार वास्टिंग दिस वीडियो गाइज